हलो दोस्तो वैसे तो मार्केट में कई सारी औसी कमपणिया हैं जो कि वॉटरपॐम समरसेबल बनाती है जैसे कि CRI कमपण यह हमारा टेक्समो कमपणी हो गया और भी कई सारी कमपणिया है तो आज हम इन दोनों कमपनियों के बीच में कमपरिजन करेंगे कि दोनों में से कौन सब बेस्ट होता है और कौन अच्छा होता है और कि इसके सर्विस आपको अच्छी मिलेगी तो मेरा नाम है संजेनायक आप देख रहें आपका अपने यूट्यूब चैनल इजी फीड तो बिना कसी देरी के आज की वीडियो को हम सुरू करते हैं तो हम बात करते हैं CRI कंपनी की अच्छा आपको पता है CRI का फुल फुल फुम क्या होता है CRI का फुल फुल फुम होता है commitment, reliability, innovation और ये कंपनी की सुरुवात हुई थी लगभग 1960 इस्वी से काफिक पुरानी कंपनी होने के कारण इसका experience होता है वह बहुत ही अच्छा है क्योंकि जितना पुराना होगा वह अपने प्रोड़क्ट को बेटर से बेटर करते जाएगा क्योंकि कोई भी innovation जब होता है तो वह सुरुवात में उसमें कुछ खामिया होती है और समय के साथ खामिया अपडेट होती है और उसमें और भी थोड़े सुधार आते हैं तो यानि कि आप समझ सकते हैं कम से कम 40-50 साल पुराना हमारा कंपनी है तो इसलिए इसका पंप थोड़ा बहुत ही अच्छा आज के फिल्ड में काम करता है और लोंग लाइप चलता है यानि कि कुल मिलना के यह बात है कि अगर आपकी पुरानी कंपनी जो होती है वो अपने प्रोडक्ट पर बहुत ही विसेस तैप से ध्यान देती है क्योंकि उ किलर्स की कोई कमी नहीं है आज के डेट में और इसका सर्विस भी आपको असानी से हो जाता है अगर कुछ अगर प्रोब्लम हो जाता है उसमें और हम देखेंगे इसके साथ कि इसका प्राइट जो होता है और कंपनी के साथ कितना वैरी करता है वह हम आगे जानेंगे लेकि वी आए जहां तक देखता हूं कि लोग टेक्समो कम ही नज़र आता है लेकिन ये भी बहुत एची कंपणी और बहुत पुरानी कंपणी है और सबसे में बात यह है कि ये कंपणी अपना जो पार्ट है वो खुद बनाती यानि कि यह संब्ल नहीं करती है अलग अलग पार्ट के घृरल करके पंप नहीं बनाती है आलाकि यह नहीं होता है झिसका झाला पहुत कुछी चिसे वो केबल हो गया पैप हो गया और बहुत कुछ नहीं बहुत सारे हैं यूदी खुद का जो उसका ड़नाने के कारण उसको ओंडी बहुत ही अच्छा निकल करें दो कि आपक्पता होगा एसेंबल हूँ चीज में थोड़ा सा 19-20 रहता ही सब चीज बनाता है तुसको पक्का पक्का पता रहता है कि मेरा चीज क्या है कैसे काम करेगा यानि कि खुद से बना हुआ पार्ट सी बन्दब अच्छा रहता है वह भी वेकार नहीं है ऐसा नहीं कि वह खराब ही अच्छा कोई खराब नहीं होता है बस सबका अपना अपने फिल्ड होता अपना अपना तरीका होता है मैनिफेक्ट्रिंग का तो हम दोनों कमपनी के बेस समर सेवल का प्राइस का कमपरेजन करें तो CRI कमपनी के 1 HP 10 स्टेज का वाटर पंप आपको पड़ जाएगा 12 से 13,000 रुपया वही टेक्समो कमपनी में आपको सेम कॉन्फिर्गेशन का पंप आपको पड़ेगा 14 से 15,000 रुपया यानि कि 1-2,000 रुपया इसमें वैरी करता है और बात करें दोनों के वारेंटी की तो वा दोनों के साथ जा सकते हो और दोनों में आपका काम बहुत ही अच्छे तरीके से होगा और लोंग लाइप चलेगा तो इसमें आप मैंने आपको इसका प्राइज का भी बता दिया कि इसमें थोड़ा सा होता है क्योंकि कोई भी पंप जो होता हुँ एक यह पर नहीं आता उसका पावर भी अलग अलग होता है और आपको पता करना है कि यह स्टेज क्या होता है या और भी डिटेल्स जानने है तो मेरी एक और वीडियो जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप वहा साथ ही आपको इंस्टोलेशन करने का भी वीडियो आपके हमारे चैनल में मिल जाएगा आपको तो वीडियो देखने के लिए ठैंक यू अपली हमें उमीद है कि आपको हमारी वीडियो काफी अच्छी लगी होगी और आपके लिए काफी यूसफुल भी रही होगी तो